हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Dr. Lokesh Amaan. इस video में हम kaylite cream के बारे में डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि kaylite cream का उपयोग किन कंडीशन में किया जाता है, kaylite cream को कैसे लगाना चाहिए और kaylite cream की वजह से क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। और ये भी डिस्कस करेंगे कि kaylite cream को लगाते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। kaylite cream को लगाते समय कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए, वरना आपकी समस्या कम होने के बजाय ज्यादा भी हो सकती है। kaylite cream को लगाते समय किन किन बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए, आप इस video को देखते रहिए। आगे इस video में मैं आपको बताऊंगा कि kaylite cream को लगाते समय कौन कौन सी बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। kaylite cream का उपयोग चेहरे पर दाग धब्बों, निशान व झाइयों को हटाने के लिए किया जाता है। आंखों के नीचे डार्क सर्कल्स यानी आंखों के नीचे काले घेरे होने पर भी डॉक्टर kaylite cream को लगाने की सलाह दे सकते हैं। kaylite cream त्वचा पर डार्क स्पॉट्स, दाग धब्बों व निशानों को हटाकर त्वचा के रंग को साफ व गोरा करती है। इसके अलावा डॉक्टर डर्मेटाइटिस और melasma की समस्या होने पर भी kaylite cream को लगाने की सलाह दे सकते हैं। melasma होने पर त्वचा पर डार्क कलर के पैच हो जाते हैं। melasma की समस्या शरीर में हार्मोनल बदलाव या सूरज की धूप की वजह से भी हो सकती है। kaylite cream को महिलाएं व पुरुष दोनों ही लगा सकते हैं। kaylite cream के अंदर साल्ट कंपोजिशन मोमेटासोन, ट्रेटिनोइन और हाइड्रोक्विनोन होता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि kaylite cream को कैसे लगाना रिकमेंडेड है। kaylite cream को दिन में एक बार और रात को सोने से पहले लगाना रिकमेंडेड है। kaylite cream को रात को सोने से कम से कम 30 मिनट पहले लगाना चाहिए। kaylite cream को लगाने से पहले आपको अपने चेहरे को पानी की मदद से अच्छी तरह से धो लेना चाहिए और उसके बाद कपड़े की मदद से अपने चेहरे को साफ कर लेना चाहिए। चेहरे को अच्छी तरह से साफ करने के बाद kaylite cream की एक पतली लेयर अफेक्टेड एरिया पर लगानी चाहिए। kaylite cream को एक उंगली की मदद से हल्के हाथ से फैलाकर लगाना चाहिए और kaylite cream को ज्यादा रगड़ कर नहीं लगाना चाहिए। kaylite cream को आंख, मुंह और नाक के किनारों के पास नहीं लगाना चाहिए। सुबह उठने के बाद आपको अपने चेहरे को नॉर्मल पानी की मदद से धो लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि kaylite cream का उपयोग करते समय आपको क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। लगातार आठ सप्ताह से अधिक kaylite cream को लगाना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए आठ सप्ताह से अधिक kaylite cream को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लगाना चाहिए। कुछ लोग बिना डॉक्टर की सलाह के kaylite cream को बार बार लगाते रहते हैं, ऐसा करना बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है, इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना बार बार आपको kaylite cream को नहीं लगाना चाहिए। जब तक आप kaylite cream को लगा रहे हैं तब तक आपको दिन के समय में सूरज की धूप में जाने से बचना चाहिए, क्योंकि kaylite cream की वजह से त्वचा धूप के प्रति बहुत ज्यादा संवेदनशील हो जाती है, जिसकी वजह से सनबर्न होने का रिस्क अधिक हो जाता है। अगर किसी कारणवश आपको धूप में जाना ही पड़ता है तो आपको त्वचा को धूप से बचाने के लिए चेहरे पर सनस्क्रीन लोशन को लगाना चाहिए, या आप धूप से बचाव करने के लिए अपने चेहरे को कपड़े की मदद से ढक सकते हैं या अम्ब्रेला यानी छत्ते का प्रयोग कर सकते हैं। kaylite cream को दिन के समय में लगाना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए आपको kaylite cream को केवल रात के समय ही लगाना चाहिए और दिन के समय में लगाने से बचना चाहिए। त्वचा पर कोई चोट लगने पर, त्वचा पर कोई इन्फेक्शन होने पर या त्वचा पर किसी प्रकार का घाव होने पर kaylite cream को लगाना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए kaylite cream को घाव के ऊपर या घाव के आसपास नहीं लगाना चाहिए। अगर आपको kaylite cream या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो आपको kaylite cream को नहीं लगाना चाहिए और इसके बारे में डॉक्टर को भी सूचित करना चाहिए। अब हम डिस्कस करें कि kaylite cream की वजह से क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। वैसे तो ज़्यादातर लोगों में kaylite cream की वजह से कोई साइड इफेक्ट नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट लोगों में kaylite cream की वजह से कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। kaylite cream की वजह से त्वचा में जलन, इरिटेशन, खुजली या रेडनेस हो सकती है। अगर आपको kaylite cream को लगाने के बाद ये साइड इफेक्ट होते हैं तो आपको इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। लंबे समय तक यानी कई महीनों तक kaylite cream का उपयोग करने से त्वचा पतली हो सकती है और स्किन का कलर डार्क भी हो सकता है। इसलिए आठ सप्ताह से अधिक kaylite cream को लगाना रिकमेंडेड नहीं है और बार बार बिना डॉक्टर की सलाह के kaylite cream को नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से आपकी त्वचा पतली हो सकती है और स्किन का कलर डार्क भी हो सकता है। kaylite cream को केवल उतने समय के लिए लगाना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने इसको लगाने के लिए कहा है। ज्यादातर पेशेंट में सेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट चार से लेकर आठ सप्ताह के अंदर मिल जाता है। कुछ लोगों में kaylite cream को लगाने के बाद त्वचा की एक पतली लेयर पपड़ी बनकर उतर सकती है, जो कि एक सामान्य बात है। kaylite cream को लगाने के बाद त्वचा में टेम्परेरी तौर पर सूखापन हो सकता है। अगर आपको kaylite cream को लगाने के बाद त्वचा में ड्राइनेस ज्यादा होता है तो आपको सुबह उठने के बाद अपने चेहरे को धो लेना चाहिए और उसके बाद वैसलीन या कोई अन्य मॉइस्चराइजर क्रीम लगानी चाहिए ताकि आपकी स्किन में ड्राइनेस ज़्यादा न हो। बार बार या लंबे समय तक kaylite cream को आंखों के नीचे या आंखों के आसपास नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि kaylite cream के अंदर स्टीरोइड होता है और kaylite cream को बार बार या लंबे समय तक आंखों के नीचे लगाने से आंखों में कैटरेक्ट या ग्लूकोमा हो सकता है। इसलिए लंबे समय तक या बार बार kaylite cream को आंखों के नीचे नहीं लगाना चाहिए। अब हम डिस्कस करें कि क्या गर्भवती महिलाएं या स्तनपान करा रही महिलाएं kaylite cream को लगा सकते हैं या नहीं। वैसे गर्भवती महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए kaylite cream को लगाना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए गर्भवती महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को kaylite cream को लगाने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना गर्भवती महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को kaylite cream को नहीं लगाना चाहिए। इस video में इतना ही। video देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको video पसंद आए तो प्लीज लाइक कर देना, चैनल को Subscribe कर लेना। अगर आपका kaylite cream से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।